आज हम बात करेंगे प्रेग्नेंसी में मदर्स को पेड दर्ट के प्रोब्लम क्यों होती है, उन्हें एब्डोमिनल प्रोब्लम क्यों होता है, किस वज़ा से होता है, इसके बारे में डिसकस करेंगे चली प्रेगनेंसी महिलाओं के जीवन का सबसे संबेदन सिल दौर होता है इसमें उन्हें अपने स्वास्ते के प्रती कापी साफधानी बरतनी पड़ती है ऐसे में उन्हें सरीर के किसी भी अंग में दिखने वाली असामाने लक्षणों को नजर अंदाज करने से बचना चाहिए यह मा और बच्चे दोनों के स्वास्ते के लिए बहुत जरूरी होता है प्रेगनसी के दोरान कभी-कभी महिलाएं पेट दर्द की अवस्ता से भी गुजरती है इससे गर्वा वस्ता का सामाने दर्द समझने की गल्दी नहीं करने चाहिए कभी-कभी इस दोरान पेट में दर्द के कारण किसी और कारण के वज़े से भी हो सकता है किसी और भी एक reason हो सकता है health related issues हो सकती है इसलिए आपको ignore नहीं करना चाहिए मैं आपके साथ complete इस बारे में ही discuss करूँगी कि वो कौन-कौन से reason हो सकते हैं और किस reason पेट थोड़ा आपको ज़्यादा precaution लेनी चाहिए अपने doctor से advice लेनी चाहिए फस्ट है हमारा gas या constipation की problem pregnancy में पेट दर्द का एक बड़ा जो reason होता है वो आपको gas या constipation की problem हो सकती है इसकी वज़ा से pain लगातार बढ़ता है और खटी ड़कारे और उल्टी की समस्या होने लगती है second reason है हमारा uterus का भर जाना uterus धीरे धीरे बढ़ने की बज़ा से भी बहुत सी मदर को abdomen और back pain की problem होती है इसके साथ साथ ही nausea की filling भी हो सकती है या vomit भी आने लगता है इसकी लिए ज़रूरी है कि आप लगातार थोड़ी थोड़ी मातरा में कुछ ना कुछ खाती रहें और आप proper rest करें जिससे आपका food proper digest होगा और आपको heart बन की problem नहीं होगी थर्ड रीजन है हमारा पेट में दर्द miscarriage की वज़ा से भी हो सकता है अल्ली pregnancy जो हमारी होती है तो miscarriage के chances उसका खतरा बना रहता है ऐसे में आपके पेट के जो निचले हिस्ते में means lower abdomen भी थोड़ा maroad जैसा pain cramp जैसा pain स्टार्ट होता है और आपको bleeding भी स्टार्ट होती है और abdomen pain बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है ऐसे अगर आपको symptom दिखाई देते हैं तो आपको जल्द ही अपने गाले को रोचिस से consult करना चाहिए fourth reason है हमारा ectopic pregnancy ectopic pregnancy के बज़े से भी बहुत सी मदर को pain फील करना पड़ता है ectopic pregnancy ऐसी pregnancy है जिसमें embryo का development uterus के बाहर होने लगता है ऐसे में पेट में बहुत तेज दर्द होता है और यह दर्द दीरे दीरे जो pain होती है आपको पूरे abdomen में फील होती है और cramp जैसा भी feel होता है fifth reason है हमारा pregnancy के दोरान urine infection का होना अगर आप pregnancy के दोरान urine infection को ignore करती है तो यह भी पेट दर्द abdomen pain का एक बहुत बड़ा reason होता है इसमें आपको pain के साथ साथ urination में जलन, ulty, fever जैसी भी problems को face करना पड़ता है अगर समय रहते इस पर आप ध्यान नहीं देती हैं तो यह infection बढ़ जाता है और यह infection किद्नी के लिए भी बहुत ही बुरा होता है क्योंकि इसका effect किद्नी पर भी पढ़ता है और किद्नी भी दिया सो मैंने आपके साथ डिसकस किया अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए थैंक यू बाबे टेक क्या प्लीज प्लीज मेरे टेक कीजिए